कि अधिया के नाम पे जो भी इनकी चाइनल दुआ रहा रहा था उनको दस परसंट में जरूर दिसकाउंट लेने के लिए जरूर बोल दिजेगा नहीं होगा तो मेरा चैनल एक बड़ दिखा दिजेगा आपको दस परसंट का डिसकाउंट दोस्तो तो स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल सचिन रॉप जी के भी में तो दोस्तो गोरकपूर में एक ऐसा रेश्टरेंट खुल चुका है जो पूरी तरह से बजट फ्रेंडली है जहां पर सभी लोग जा सकते हैं तो आज मैं आ चुका है एक ऐसे रेश्टरे सब्सक्राइब तो अंदर चलते हैं अंदर क्या कुछ है बाहर से तो आपको डेक्राइशन देख में मिल गया हुए है बहुत अट्रेक्टिव डेक्राइशन है और अगर लोकेशन की बात की जाए तो यह जो है राप्ति नगर फेज 4 में है रेल व्यार चॉक पर तो अंदर चलते हैं अंदर से आपको क्या कुछ है वो सारी चीजे आपको विजिट कराते हैं और एक्प्लोर करते हैं सारी कीजे वाव तो फ्रेट आप यहां का इंटीर नेकिर बाऊची लाजबार इंटीर है अजिए अच्छा आपको बता दूग यह जो है बजट फ्रेंड यहां कोई भी आ सकता है अपने बजट के नुशार जैसे कि हमारे बोरकुर में कृट बहुत सारे तुले हुए और काफी बड़े बड़े रच्ट फ्रेंड है लेकिन यह जो रच्ट है आपके बजट फ्रेंडि है तो सभसे पहले हमके यहां के उनर से बात करते हैं तो यह हमारे यहां के ओनर है जिनका नाम है सौरग हट और मैं एक चीज़ आप से बताना चाहता हूं आप लोगों ने नौका भी आट तो जदू मतलब गया होंगे और जो प्रूज पे जो सिक्योर्टी गार्ड बाउंसर बगेरा जो भी लगे हैं वो इनहीं के हैं और यह इ यह रेस्टरेंट लिए तो सर सबस्टर बहले तो स्वागत आपको मेरे चैनल पर सचेन ब्रॉण जी के पी तो सर हम यह जाना चाहते हैं आपके रेस्टरेंट में क्या कुछ खास है और वो सारे चीज़े आपको इसे पफनें यहां पर सबसे जाले खास है जो कि आप यहां हम रूप पे जरूर देखेंगे लेकिन मैं आपके यह बता दूँ यह कहने का मतलब यह था कि यहां पर जो है आप बर्डे सरिमनी और जितनी चोटी मोटी जो भी पार्टी वगरा होते हैं आप यहां के हॉल कर सकते हैं और काफी कम प्राइब तो सर अगर हम जैसे सर आप जीस बजट यहां चीप उस बजट में आपको देखेंगे सर यहां का अगर चीज मतलब जो भी चीज़े हैं आपकी बजट के अनुसार उससार हम आपको सल्मिश दीन है तो फ्रेंट देर किस बात की आप भी आईए और सब सब पहले हम उपर रूप देख लेते हैं फिर आ पर सब्सक्राइब तो चली उपर जल से अगों बी आपको दिखाएं अगले हैं चाहिं तो सब्सक्राइब कर दो कर दो कर दो गाया है पर पर करेंगे तरह के एक ऐसा नहीं है यहां पर प्रेंड आप रूप टेखेंगे जो इस डिजाईनिग आप देखिए बहुत बहुत दि खुप्सूरत यह सारी चीजए जो है बहूती लाजवाब है और उत्में लिगार एण काम एमhr between Jahren करते हैं और भी आस्वान के नीचे तो मझा या जाए आ जाएगा प्त्री यह को जिँचत में मुटये और फुला को हिए हमना है तो सबसे परले में यह जानना चाहूंगा कि चा कुछ थास आप हमें खिला रहे हैं सर राज आपके लिए सबसे बेश्टे नूडल्स मेरे यहां को नूड़क ट्राई करिये कॉफी सर आपके लिए आपके लिए चिली पेटेटो राई करिये चलिए फ्रेंड सबसे पहले जो सर ने कहा है उसे ट्राई करते हैं सिर उसका स्वाध हम आपके रिव्यू जरूद दीजिएगा बिफुल सर बिफुल सर बिफुल आई उसके लिए नूडल्स और कॉफी आपके इंदजार कर रहा है नूडल्स काईए और कॉफी त्वीजी औ यहां नूडल्स और कॉफी आचुका है तो सबसे पहले इसे टेस्ट करते हैं फिर आपको बताते हैं तो अब अब जो है मैं अनुडल्स की बताओं बहुत ही लाजवाब बना है बहुत ही इसका जो टेस्ट आ रहा है यह कैसे सब्सक्रण का और भी सारी चीजिस जो किए पढ़ी है बहुत ही लाजवाब तेस्ट रहे था है तो सेकंड जो है मैं कॉफी बिता हुं कॉफी की बहुत ही बहुत मस्क्रण कोम बहुत ही लाजवाब किसी भी 5 सार को यह शो कर सकता है प्रेंट यहां पर काफी लोग यहां आई हुए हैं तो हम इनसे रिव्यू जानते हैं कि कैसा टेस्स था तो सबसे बढ़े बताईए कि क्या कुछ खाया आप लग क्या कुछ खाया आपने यह बताई पर यहां कि हम नूडल चिकन खाया है और उसका प्राइल सही था और टेस् यहां की सारी चीजे जो भी चीजे विवस्ता आपको कैसी लगी और लास्ट में हम आपको आपको एक बार फिर से लोकेशन बता देते हैं जो कि हमारे ओनर जो है वह हमको वह आपको बताएंगे यहां का लोकेशन है राप्ति नगर फेश नंबर 4 नेयर भाई राड़ा हॉस्पिटल आप लोग आईए एक बार कॉंटेट करिए या तो मेरा मुबाइल नंबर जो है किया जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और इसी तरह के बहुत सारे वीडियो जब मेरे चैनल पर आती रहेंगी और एक बार फिर से मैं लोकेशन आपको एक बार क्लियरली बता देता हूं जब आप रेल विहार आएंगे चार गावा आएंगे चार गावा से पचास सो मीटर आगे बढ़ेंगे रेल विहार चौक है वहां से आप राप्तिनगर फेस पूर जैसे ही आएंगे राडा हॉस्पिकल के ठीक तोड़े से दूर पर यह स्पाइसी जंसन रेश्टरेंट है तो आप सभी आईए यहां पर लुक उठाई यहां पर आगे बहुत सारी चीजे आन लेवल होंगी आप सभी आईए और मेरे नाम पर भाईया ने कहा है कुछ डिस्काउंट भी करेंगा भाईया के नाम से जो भी इनके चाइनल दो आ रहाता है उनको दस परसंट में डिसकाउंट लेने के लिए जरूर बोल दीजेगा नहीं होगा तो मेरा चैनल एक बड़ द